इस वीडियो में मैं आपको Samsung Grand Prime phone का FRP unlock करना सिखाऊंगा। सबसे पहले तो आप यहाँ पर स्किप पे क्लिक कर कर आप किसी एक इंटरनेट कनेक्शन के साथ कनेक्ट हो जाएंगे। और यहाँ पर मैं वॉइस ओवर दिया हूँ क्योंकि मैंने वीडियो पहले शूट कर चुका हूँ, अभी मैं इसमें वॉइस ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। सिंपली एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करके टॉक बैक को ऑन करना है और टॉक बैक ऑन करने के बाद आपको डबल क्लिक के साथ किसी भी ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, ठीक है। देखिए इस तरीके से आ जाएगा। जब आप फर्स्ट टाइम इसको हार्ड रीसेट करके आ जाएंगे तो इस पर आपको ऐसे ऑप्शन मिल जाएगा। देखिए नीचे आपको नेक्स्ट का बटन अभी देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन नीचे नेक्स्ट का बटन है। आप नेक्स्ट बटन पे डबल क्लिक करते हुए जाएंगे और देखिए यहाँ पर नेक्स्ट का बटन मिल रहा है, तो सिंपली आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हुए जाएंगे और फिर आपको फिनिश का बटन मिल जाएगा। सिंपली आप इसको फिनिश कर देंगे, ठीक है। और वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि आपको एक इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊंगा, नहीं तो बाद में प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आ गया ऑप्शन। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो है एक ऑप्शन मिलेगा डिक्लाइन का, आप डिक्लाइन और एक्सेप्ट का ऑप्शन मिलेगा। तो मैंने यहाँ पर सिंपली डिक्लाइन कर दिया हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अब देखिए जैसे यहाँ पर डिक्लाइन करता हूँ, डिक्लाइन करने के बाद आप यहाँ पर इसको जो है एल शेप ड्रॉ करना होगा। देखिए ध्यान से देखिएगा, मैं ऊपर से नीचे आया फिर राइट साइड में चला गया। देखिए ये देखिए एल शेप से ड्रॉ करना होगा। अब यहाँ पर टेक्स्ट टू स्पीच सेटिंग आ जाएगा, इस पर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है आपको जो वॉल्यूम बटन दोनों है वो प्रेस करके रखना है और आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपली इसको ओके करना है। इससे क्या होगा कि अब आप डबल क्लिक से काम कर रहे थे तो अब आप सिंगल क्लिक से काम करेंगे। देखिए यहाँ पर अब मैं सिंगल क्लिक से अभी जो है यूज़ कर रहा हूँ। अब आपको यहाँ पर सेटिंग टू गूगल पे क्लिक करके नीचे आपको फीडबैक का ऑप्शन मिल जाएगा। नीचे आपको एक लिंक मिलेगा प्राइवेसी पॉलिसी का, इस पर आप क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आप गलती से भी क्रोम पर मत जाइएगा, अगर क्रोम पर जाते हैं तो प्रॉब्लम हो जाएगा। आप सिंपली जो ब्राउज़र जो इंटरनेट लिखा हुआ है ना उस पर आप क्लिक करके इस ब्राउज़र के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। अगर आप क्रोम से करते हैं तो फिर से आपको रीसेट करना होगा, हार्ड रीसेट करना होगा अपने फ़ोन को। अब आपको यहाँ पर सर्च करना होगा गूगल अकाउंट मैनेजर और इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। जिसका इस फ़ोन का वर्जन है 5.1, तो यहाँ पर 5.1 डाल सकते हैं। अगर आपको वर्जन नहीं पता होगा तो आप जो गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं कि उस मॉडल का क्या वर्जन चल रहा है, तो आप इससे भी एक अंदाज़ा आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर मैंने गूगल अकाउंट मैनेजर सर्च कर चुका हूँ और यहाँ पर देखिए किसी भी एक साइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं जो कि आपको ट्रस्टेड लगता है। तो यहाँ पर मैं APK mirror से जो है वो इसको इंस्टॉल कर लूँगा और इसका जो डाउनलोड हिस्ट्री है वो भी आपको कैसे मिलता है वो भी बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा और फिर से आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, उसको आप क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है, डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखिए नीचे आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली आप इसको डाउनलोड कर लेंगे। नीचे स्टार्ट डाउनलोडिंग का ऑप्शन आ जाएगा।
आप देख सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा। यहाँ पर मैं वॉइस ओवर दे रहा हूँ, इसलिए आपको जो है हो सकता है जो दिखाई दे रहा है उसके साथ अच्छे से रिएक्ट ना कर पाऊँ, लेकिन आप नीचे आपको जो है ऑप्शन मिल जाएगा बुकमार्क का, आप सिंपली बुकमार्क पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर आपको साइड में हिस्ट्री का ऑप्शन आ रहा है, हिस्ट्री पे क्लिक करके डाउनलोड हिस्ट्री पे आपको क्लिक करना होगा और आपको जो भी आपने डाउनलोड किया है वो आपको मिल जाएगा। देखिए सैमसंग में क्या होता है कि सेटिंग का एक ऑप्शन होता है कि अननोन कोई भी एप्लीकेशन हो, APK file हो, तो उसको इंस्टॉल करने के लिए अननोन सोर्सेस को टिक मार्क करके इसको इंस्टॉल करना होता है, जो कि आपको पता होगा पहले से। अब ये ओपन नहीं होगा, इसको सिंपल आपको डन कर देना है। ये आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको और एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए क्विक शॉर्टकट मेकर जो एक एप्लीकेशन है, उसी का ही खेल है सब कुछ। तो सिंपली आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद इसी एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। तो आप वीडियो पूरा देखते जाइएगा और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा ताकि मोटिवेशन मिले और भी आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियोस बनाता जाऊँ, ठीक है। तो देखिए इस एप्लीकेशन को मैं इंस्टॉल कर लूँगा डाउनलोड बटन पर क्लिक कर कर, और आपको मैं दिखा देता हूँ किस तरीके से डाउनलोड मिल जाता है जो भी आप डाउनलोड करते हैं। देखिए इस तरीके से ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। अब आपको नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा बुकमार्क्स का। सिंपली हिस्ट्री पे जाना है और इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। इंस्टॉल कर सकते हैं इस तरीके से और ये एप्लीकेशन ओपन होगा, ठीक है। और इसी एप्लीकेशन को आपको ओपन करना होगा। देखिए इस तरीके से आप इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना होगा गूगल अकाउंट मैनेजर, ठीक है। कौन सा गूगल अकाउंट मैनेजर वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। गूगल का काफ़ी सारे यहाँ पर ऑप्शन आते हैं, लेकिन आपको ध्यान से देखना है कि कौन सा गूगल अकाउंट मैनेजर है। यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, गूगल अकाउंट मैनेजर नीचे लिखा हुआ टाइप ईमेल एंड पासवर्ड, ये वाला गूगल अकाउंट मैनेजर आपको ओपन करना होगा, ठीक है। ट्राई पे आपको क्लिक करना होगा और उसके बाद आपको ऊपर 3 डॉट मिलेगा, 3 डॉट पे आप क्लिक करके यहाँ पर ब्राउज़र साइन इन पे क्लिक कर देना होगा और यहाँ पर जो है आप बाईपास प्रोसेस जो होगा, ठीक है, सिंपली ओके कर देंगे। करने के बाद यहाँ पर आपको कोई एक जीमेल आईडी जो है वो देना है जो आप पहले से यूज़ कर रहे हैं। कोई भी जीमेल आईडी हो जो आपको पासवर्ड और उसका ईमेल आईडी पता है, वो जीमेल आईडी आप एंटर कर देंगे। और यहाँ पर मैं अपना जीमेल आईडी डाल दिया हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर पासवर्ड डाल दूँगा, ठीक है। यहाँ पर कोई भी क्रिएट नहीं करना है, बस आपने जो पहले से यूज़ कर रहे थे कोई भी जीमेल आईडी, उसका ईमेल आईडी और पासवर्ड आपको यहाँ पर डालकर लॉगिन करना है। तो वीडियो को पूरा देखते जाइएगा, यहाँ पर स्किप करके मत जाइएगा ताकि आपको पूरा पता चल सके। देखिए यहाँ पर मैंने यहाँ पर जो है अपना जीमेल आईडी लॉगिन कर चुका हूँ और यहाँ पर साइन इन हो रहा है।
देखिए यहाँ पर साइन इन हो चुका है। अब आपको अपने फ़ोन को रिस्टार्ट करना होगा, ठीक है। देखिए इस तरीके से आपको अपने फ़ोन को रिस्टार्ट कर लेना है। रिस्टार्ट होने के बाद जो प्रोसेस है वो भी आप ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर आपका FRP unlock तो हो चुका है, लेकिन उसके बाद भी एक सेटिंग है जो आपको करना होगा, नहीं तो बाद में यह प्रॉब्लम हो सकता है। देखिए फ़ोन ऑन हो रहा है और यहाँ पर आपको सेटअप कर लेना है, जैसे आप पहले सेटअप कर रहे थे। तो स्किप में क्लिक करके आप यहाँ पर अपने फ़ोन को पूरा सेटअप आपको कर लेना है। यहाँ पर आपको टिक मार्क जो है नो thanks पे क्लिक करके ऊपर आपको टिक मार्क पे क्लिक करके और यहाँ पर नेक्स्ट बटन पे आप क्लिक कर देंगे। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम ले सकता है, 2-3 मिनट लग सकता है, क्योंकि इसमें वेरीफाई होगा कि आपके फ़ोन में कोई आईडी है या नहीं है, सब कुछ यहाँ पर है, वेरीफाई हो जाएगा। देखिए थोड़ा सा टाइम ले रहा है और यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट लिखा हुआ आ चुका है और लिखा हुआ आ जाएगा अकाउंट एडेड, ठीक है, क्योंकि हमने अकाउंट एडेड कर चुके हैं इसलिए अकाउंट एडेड लिखा हुआ आ चुका है। देखिए फिर से टॉक बैक ऑन हो चुका है, लेकिन वो परमानेंटली डिसेबल नहीं हुआ है, वो सिंपली जो है कुछ टाइम के लिए डिसेबल हुआ था, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ से ऑफ करता हूँ, लेकिन अभी भी ये डिसेबल नहीं हुआ है टॉक बैक। अब टॉक बैक को किस तरह से ऑफ करेंगे वो मैं आपको बताऊँगा वीडियो में, तो उसके बाद ही जाके आप अपने फ़ोन को जो है बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। और आपने जो भी एप्लीकेशन इंस्टॉल किया है, दो एप्लीकेशन इंस्टॉल किया है, तो उसको आपको अनइंस्टॉल कर लेना है। अगर आप फ़ोन रिपेयर करते हैं तो ये जो है एप्लीकेशन जो भी आप इंस्टॉल करते हैं उसको अनइंस्टॉल करके ही आप अपने कस्टमर को दीजिए, या फिर आप फ़ोन आपका है तो आप इसको जो है अनइंस्टॉल कर दीजिए, क्योंकि कोई इसमें यूज़ नहीं है उसके बाद। देखिए टॉक बैक ये एक्टिवेटेड अभी भी है। अब आपको इसको ऑफ करना है, टॉक बैक पर क्लिक करके आप इसको ये ऊपर जो है इसको ऑफ कर सकते हैं, डिसेबल कर देंगे। डिसेबल करने के बाद जो भी आपने एप्लीकेशन यूज़ किए हैं, इंस्टॉल किया है, उसको आपको अनइंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप देख पा रहे हैं नीचे एप्लीकेशन को आपको अनइंस्टॉल करना है। बस इतना ही था। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।